वाला मित्रो, नमस्कार, हुँ पंकत जानी, हुँ प्रतिलिपी उपर छेल्ला त्रण वर्स्ती लेखब तरीके कारिय करू छू आजे आपने वाचकोने जगडी राखे एवी रस्प्रद धारावाहिक लखवा माटेना केटलाक परिबळो विशेवात करीशू जारे आपने कोईपन दारावाहिक के लांबी दारावाहिक लखवानों विचारीय चे त्यारे दारावाहिक लखवा खातर लखवानी जग्याए दारावाहिक रस्प्रत बने एरिते लखवानों आयोजन करू जूए जेथी वाचको रचना पूरी थाई त्यां सुधी रचना साथे जकलाई रहे अन्य था वाचको आपनी रचना अधवच्चे जवाच्वानों छोड़ी देशे जेथी आपनी रचनाना वाचको पन गट से अने आपनी आवक पन गट से एमा सोती पहलू अगत्यानू परिवढ़ छे वार्तानी सरुवात सरुवात ना ब्यत्रण हकताज एटला रोचक राखवा जोईए के जेती वाचकोने आखी रचना वाचवानी इच्छा थाए नहीं तर वाचको अध्वच्छे ती आपनी रचना वाचवानी छोड़ी देसे घणीवार एव थाए के रचनानों मद्यपाग खुबज आकर सोकोई तो एवास संजोगों मा आपने मद्यपाग थी वार्तानी सरुवात करवी जोईए जेथी वाचको आपनी रचना साथे जोड़ाईला रहे बिजू अगत्यनू परिबड रचनाना पात्रों छे आपने रचनाना पात्रों एवी रिते सर्जन करवा जोईए के जे वास्तविक लागवा जोईए आना माटे सामन्य व्यक्ति जेवी शक्ति यो धरावे छे जेवी नबलाई यो धरावे छे ये प्रकारना पात्रों नू सर्जन करवा जोईए कोई सूपरमेन अथवा तो भुद्प्रितनी वारता होई त्यारे आपने पात्रों ने अलोकिक हaking शक्ति यापए तो एवा बाता लग छे अन्य था सामने रिते पात्रों सामने सकती धरावता हो एवा वास्तविक लखवा जुई ये थी वाच्चकोंने पात्रों वास्तविक लागे क्या रेक पात्रों नू आलेखन करिये त्यारे पात्र खुश होय नीराश होय गुश्य होय तो एवा समय आपने एम लखिये के जेते पात्र खुश छे अथवा नीराश छे अथवा गुश्य छे एना करता कोई एक प्रसंग नू निरूपन करूजुए अनि ए प्रसंग मा ए पात्र गुष्चों के नीराशा के खुशी व्यक्त करे तो ए वद्दू वास्तविक लाक्से औने रचना पण रस्प्रत थसे आना माटे आपने आजु बाजु मा अने आपने मरता लोको नू सतत निरिक्षन करता रहू जुए के जेती अलग-अलग लोको ना वर्तन विसे आपने जानकारी मेडवी शक्रिए औने ए अनुसा निरूपण करी शकीये ज्यारे आपने कोई विलननू पात्र सर्जिये ट्यारे आपने ए वर्णा एविरिदे करो जूये के जेती वाचकोना मनमा यनी एक छबी उभी थाय औने एने आधारे वाचको ए विलनने गुरून अथ्वा क्यारे एना माटे सम्वेद ना पण व्यक्ते करे। आम रचनामा पात्रों नू आलेखन खुबज वास्तविक होई एनू ध्यान राखवु जोईए। त्रिजू अगत्यानू परिवड़ छे वाचकोने हुग्ती जोडी राखवा। पहला 15 हप्ता प्रतिली पीवपर फिरी होई छे। आथि दरेक वाचक 15 हप्ता तो वाँचे छे। परंतु 15 हप्ता दर्म्यान जो कोई अगत्याना प्रस्नों के आतूरता जगावे एवा प्र प्रस्नों सर्जवा जोईए और एवा प्रस्णगोंनू निरूपन करवो जोईए के जेथी वाचको रचनाना अंत सुधी जोडाएला रहे। अने दीमें एक पची एक प्रस्नानों एमने जवाब मढतो रहे। अने रचनाना छेल्ला हप्ता सुधी ए वाचको आपनी प्रस्णा साथे जोडाएला रहे। चोथू अगत्यानू परिबढ़ छे वार्तामा वर्णानात्मक भासानों उप्योग। आपने वर्णन एवी रिते करवो जोईए के जेथी वाचकने एवू लागे के पोते घटना समय जेते जग्याय हाजर हतो जेते घटनानों पोते साक्सी छे आ माटे आपने गटना पेटा गटनाव साथे सम्मादोनू मिश्रण करी अने एक रोचक अने खुब सरस परिश्थितियों निर्मान करवो जोईए के जे वाचकने आकर से आपने वार्तामा एवू लख्ये के आवू छे के तेवू छे एना करता आपने भावात प्रसंगों निर्उपन करिये, आतुरता जगावे एवा प्रसंगों निर्उपन करिये, अने एमा आपनी भासा एवी होए के ए द्रस्य वाचकोंने जीवन्त लागे, के पूतानी नजर समक्स ए घटना बनी रही छे एवू लागे, तो आपनी रचनानू वर्णन एवू ह पाउजुए के जेती वाचकों आपनी रचना साथे जखडाये ला रहे, पांचमू अगत्यानू परिबढ़ छे वार्ता मा आप तो संगर्स, कोई पन रचना संगर्स वगर के विलन वगर सक्या नथी, हवे आ विलन कोई व्यक्ती पन होई सके और कोई परिस्थिती पन हो के जेती वाचकों ने एए अवस्तविक लागे नहीतर वार्ता बुरिंग थाई जैसे, क्यारेक व्यक्ती आंतरिक संगर्स अनुबहतो होई छे, त्यारे एवा समय पात्र पूतानी जात साथे वात करतो होई, इवी रिते आपने एनों संगर्स बतावी शक्या छे, तो आ ह चुआ माटे आप सवनों खुब खुब आबार।